अब हम फास्फोरस के एक यौगिक के बारे में पढ़ेंगे, फॉस्फीन PH3। जेन गेम्ब्रे द्वारा इसकी खोज की गई थी। तो मिट्टी में पाए जाने वाले जो फॉस्फेट होते हैं उसके जीवाणु अपघटन द्वारा भी PH3 प्राप्त होता है। इसी तरह से विभिन्न प्रकार के जो फॉस्फाइड होते हैं उसके द्वारा भी फॉस्फीन प्राप्त होता है। तो जो धातुओं के फॉस्फाइड होते हैं उसका जल अपघटन करने पर फॉस्फीन प्राप्त होता है और धातुओं के जो फॉस्फाइड होते हैं उसका अम्ल की उपस्थिति में भी यदि जल अपघटन किया जाता है तो भी फॉस्फीन प्राप्त होता है। तो जो कैल्शियम का फॉस्फाइड है या सोडियम का फॉस्फाइड है या एल्यूमिनियम के फॉस्फाइड है उसके द्वारा भी फॉस्फीन प्राप्त होता है। कैल्शियम फॉस्फाइड के जल अपघटन से फॉस्फीन प्राप्त होता है। C A three P two plus six H two O is equal to three C A O H twice यानी calcium hydroxide plus two P H three. अगला है sodium phosphide N A three P plus three H two O is equal to three N A O H plus P H three. Aluminium phosphide A L P plus three H C L is equal to A L C L three plus P H three. तो इन तीनों में हम देख रहे हैं कि फॉस्फीन प्राप्त होता है और ये सभी जो धातुओं के फॉस्फाइड है उसकी क्रिया यानी उसको जब जल अपघटन किया जाता है अम्लीय माध्यम में भी करने पर या जल के द्वारा क्रिया करके भी वो फॉस्फीन में परिवर्तित हो सकते हैं। फॉस्फीन प्राप्त करने की प्रयोगशाला विधि। फॉस्फीन प्राप्त करने की प्रयोगशाला विधि में प्रयुक्त जो अभिकारक है वह है सफ़ेद फास्फोरस एवं सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो एक गोल पेंदी के फ्लास्क में सफ़ेद फास्फोरस एवं सोडियम हाइड्रोक्साइड को लिया जाता है और इस गोल पेंदी के फ्लास्क का जो वातावरण है, कोल गैस प्रवाहित करके उसके अंदर वायु का जो वातावरण है उसे ख़त्म कर दिया जाता है, क्योंकि यदि फास्फोरस वायु के संपर्क में आता है तो ये जलने लगता है। तो इस कारण से यहाँ वायु के वातावरण को निष्कासित करना अत्यंत आवश्यक है। तो इसके बाद जब ये क्रिया होती है सफ़ेद फास्फोरस और NaOH की तो फॉस्फीन प्राप्त होता है। तो P four plus three N A O H plus three H two O is equal to three N A H two P O two plus P H three. तो यहाँ पर सोडियम हाइपोफॉस्फाइट प्राप्त होता है और पी एच थ्री भी प्राप्त हुई। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो फॉस्फीन प्राप्त होता है, यह फॉस्फीन जब फ्लास्क को बहुत ज़्यादा गर्म किया जाता है तो फॉस्फीन जो प्राप्त होता है ये गैस के बुलबुले, जो फॉस्फीन गैस के बुलबुले हैं, जैसे ही वायु के संपर्क में आते हैं तो ये एक छल्ले जैसे बन जाते हैं, एक रिंग जैसा बन जाता है जिसे वॉर्टेक्स रिंग कहते हैं। जो जैसे ही वायु के संपर्क में आते हैं तो आग पकड़ लेते हैं और इन रिंग को वॉर्टेक्स रिंग्स कहा जाता है।
और ये जो धुआं बनता है वो P2H4 के बनने के कारण होता है, यानी फास्फोरस डाईहाइड्राइड के बनने के कारण इस प्रकार से ये छल्ले का निर्माण होता है। तो डाईहाइड्राइड किस प्रकार से बनता है देखिए, three P four plus eight N A O H plus eight H two O is equal to eight N A H two P O two plus two P two H four. तो यहाँ भी सोडियम हाइपोफॉस्फाइड और फास्फोरस डाईहाइड्राइड प्राप्त होता है और इसी फास्फोरस डाईहाइड्राइड के बनने के कारण यहाँ पर यह अत्यंत ज्वलनशील हो जाता है। शुद्ध फॉस्फीन प्राप्त करने के लिए जो KOH होता है उसके स्थान पर अल्कोहलिक KOH भी लिया जा सकता है, ताकि यहाँ पर जो P2H4 बनता है वो अल्कोहलिक KOH में विलय हो जाए। और यहाँ पर P2H4 को शीतलन मिश्रण में प्रवाहित करके भी अलग किया जा सकता है, या फिर PH3 को निर्जलीकारक जो P2O5 है उससे प्रवाहित करके भी शुष्क किया जा सकता है। कैल्शियम फॉस्फाइड के जल अपघटन या कैल्शियम फॉस्फाइड के अम्ल से क्रिया के द्वारा भी फॉस्फीन प्राप्त होता है। तो कैल्शियम फॉस्फाइड जिसमें C A three P two plus six H C L is equal to three C A C L two plus P H three. दूसरा है यदि जल अपघटन कराया जाएगा कैल्शियम फॉस्फाइड का तो C A three P two plus six H two O is equal to three C A O H whole twice plus two P H three. तो यहाँ पर दोनों ही अभिक्रियाओं में हम देखते हैं कि फॉस्फीन प्राप्त होता है। अब हम फॉस्फीन एवं अमोनिया की जो संरचना है उसकी तुलना करेंगे। अमोनिया एवं फॉस्फीन दोनों को हम कंपेयर करते हैं कि किसमें बॉन्ड पेयर अधिक है या लोन पेयर अधिक है या बॉन्ड पेयर की संख्या और लोन पेयर की संख्या, इसकी तुलना कर लेंगे। तो अमोनिया में हम पहले ही देख चुके हैं कि अमोनिया में जो नाइट्रोजन केंद्रीय परमाणु है इसके चारों तरफ जो तीन बॉन्ड पेयर होते हैं और एक लोन पेयर होता है, ये sp3 संकरित अवस्था में होते हैं। यहाँ PH3 में भी हम देखते हैं कि तीन बॉन्ड पेयर है और एक लोन पेयर होता है। लेकिन नाइट्रोजन और फास्फोरस को कंपेयर करते हैं तो उसमें जो ऋण विद्युतता का मान है वो फास्फोरस का कम होता है 2.1 और नाइट्रोजन ऋण विद्युतता का मान 3 होता है। अमोनिया एवं फॉस्फीन की संरचना जब हम देखते हैं तो उसको कंपेयर करने पर भी दोनों में बॉन्ड पेयर की संख्या 3 है और लोन पेयर की संख्या 1 है। यहाँ पर हम देखेंगे बंध कोण का मान कैसे कम होता है। तो बंध कोण में कमी जो होती है वो विद्युत ऋणता पर आधारित होती है। तो ऊपर से नीचे आने पर नाइट्रोजन एवं फास्फोरस की विद्युत ऋणता में नाइट्रोजन की विद्युत ऋणता अधिक होती है 3 है, जबकि फास्फोरस की विद्युत ऋणता 2.1 है।
और यहाँ पर फास्फोरस में देखिए कि जो बंदी इलेक्ट्रॉन युग्म होता है, केंद्रीय परमाणु जो है फास्फोरस, उससे दूर होते हैं और नाइट्रोजन की जो इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी होती है वो फास्फोरस से अधिक है। तो नाइट्रोजन के चारों तरफ जो इलेक्ट्रॉन का घनत्व है वो ज़्यादा अधिक है फास्फोरस के कंपैरिजन में। तो यहाँ जो बंध कोण का मान है तो 93.5 डिग्री है फॉस्फीन में, जबकि अमोनिया में जो बंध कोण का मान है वो 107 डिग्री है। दोनों में ही लोन पेयर के, के कारण VSEPR theory के आधार पर बंध कोण के मान में कमी होती है। 109 डिग्री 28 मिनट होना चाहिए, लेकिन अमोनिया में 107 डिग्री है और फॉस्फीन में तिरानवे दशमलव पाँच डिग्री होता है। तो यह इसके इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी में कमी के कारण है, क्योंकि फास्फोरस की इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी नाइट्रोजन की तुलना में कम होती है, तो जो बंधी इलेक्ट्रॉन युग्म होते हैं वो केंद्रीय परमाणु से थोड़े दूर दूर स्थित होते हैं। PH3 जहरीली गैस होती है, इसका जो गंध है वो लहसुन के समान होता है और ये जल में कम विलेय होते हैं। कार्बन डाइसल्फाइड में घुल जाते हैं और जो जलीय फॉस्फीन उदासीन होते हैं, यानी नीले और लाल लिटमस पर कोई प्रभाव नहीं छोड़ते हैं। अमोनिया की तुलना में फॉस्फीन का जो क्वथनांक है वो कम होता है। इसका कारण है कि अमोनिया में हाइड्रोजन बंध होता है अंतरणुक और वे आपस में संगुणित हो जाते हैं, इस कारण उसका क्वथनांक उच्च होता है। और फॉस्फीन में हाइड्रोजन बंध नहीं पाया जाता है तो वे आपस में संगुणित नहीं हो पाते हैं, तो इसका क्वथनांक अमोनिया की तुलना में कम होता है। ये कम क्षारीय होते हैं अमोनिया की तुलना में, क्योंकि नाइट्रोजन में देखा गया है कि लोन पेयर दोनों में ही है, नाइट्रोजन में भी है, फास्फोरस में भी है, लेकिन नाइट्रोजन में जो इलेक्ट्रॉन घनत्व होता है, चूँकि नाइट्रोजन का आकार बहुत छोटा होता है, तो अमोनिया के नाइट्रोजन के चारों तरफ जो इलेक्ट्रॉन घनत्व है बहुत अधिक होता है, जबकि फॉस्फीन के फास्फोरस का आकार नाइट्रोजन से अधिक होने के कारण जो इलेक्ट्रॉन घनत्व है वो बड़े क्षेत्र में होता है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन देने की जो टेंडेंसी होती है वो कम होती है। भले ही यह लुईस क्षार की तरह कार्य करते हैं, लेकिन अमोनिया के तुलना में ये दुर्बल क्षारीय होते हैं। ये जब लुईस क्षार की तरह कार्य करते हैं तो किसी भी लुईस अम्ल को इलेक्ट्रॉन युग्म दे सकते हैं, जैसे ट्राइब्रोमो बोरॉन को यह इलेक्ट्रॉन युग्म देकर एक इस प्रकार का लवण बना सकते हैं। फॉस्फीन एवं जो P H four plus ion है, फॉस्फोनियम आयन है, दोनों की तुलना करेंगे तो जो फॉस्फोनियम आयन है उसमें बॉन्ड पेयर चार है, लेकिन लोन पेयर एक भी नहीं है, जबकि फॉस्फीन में बॉन्ड पेयर तीन है और लोन पेयर एक है। तो दोनों में जो बंध कोण का मान है वह कैसा होगा? VSEPR theory के आधार पर जिसमें लोन पेयर होता है वहाँ बंध कोण के मान में कमी होती है, क्योंकि लोन पेयर बॉन्ड पेयर या लोन पेयर लोन पेयर यदि प्रेजेंट है तो लोन पेयर लोन पेयर के कारण जो प्रतिकर्षण है वो बहुत अधिक होता है बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर के कंपैरिजन में। तो जब भी केंद्रीय परमाणु के चारों तरफ बंध बनाने वाले इलेक्ट्रॉन युग्म के साथ कुछ ऐसे भी इलेक्ट्रॉन युग्म होते हैं जो बंध बनाने में भाग नहीं लेते हैं, तो उसके कारण उस अणु की ज्यामिति जो है वो विकृत हो जाती है। तो पी एच फोर प्लस जो है, चूँकि यहाँ पर एक भी लोन पेयर प्रेजेंट नहीं है तो इसमें बंध कोण का मान पी एच थ्री की तुलना में अधिक होता है। जो पी एच फोर प्लस है वो चतुर संयोजी होते हैं, जबकि पी एच थ्री त्रिसंयोजी होते हैं। पी एच थ्री चार सौ चालीस डिग्री सेंटीग्रेड पर अपघटित हो सकते हैं, अक्रिय वातावरण में भी अपघटित हो सकते हैं और विद्युत स्पार्क के प्रेजेंस में भी अपघटित हो सकते हैं। तो पी एच थ्री का जो अपघटन है वो दो प्रकार से हम देखेंगे। पी एच थ्री अक्रिय वातावरण में जब अपघटित होता है तो P four plus six H two यानी लाल फास्फोरस बनता है। इसी तरह से पी एच थ्री जब विद्युत स्पार्क इस पर प्रवाहित किया जाता है या पी एच थ्री पर जब विद्युत स्पार्क दिया जाता है तो भी लाल फास्फोरस एवं हाइड्रोजन मुक्त होती है। पी एच थ्री जब किसी अम्ल से क्रिया करती है, जैसे कि एच सी एल या अगर हम इसे हेलोजन अम्ल कहें तो एच एक्स के फॉर्म में इसे कॉमनली लिख सकते हैं। P H three plus H X is equal to P H four X. तो पी एच थ्री चूँकि क्षारीय प्रवृत्ति का होता है तो जब यह किसी अम्ल से क्रिया करता है तो एक लवण बनाता है। तो यहाँ पर X की जगह पर क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन कुछ भी हो सकता है, X halogen को डिनोट करता है। पी एच थ्री के कुछ रासायनिक अभिक्रियाओं को हम जानेंगे। पी एच थ्री जब नाइट्रिक अम्ल से क्रिया करता है तो नाइट्रिक अम्ल से क्रिया करके ये फॉस्फोरस पेंटाऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एवं जल बनाते हैं। तो जब हम इसका बैलेंसिंग इक्वेशन लिखेंगे तो two P S three plus sixteen H N O three is equal to P two O five plus sixteen N O two plus eleven H two O. जब यह क्लोरीन से क्रिया करती है तो क्लोरीन से क्रिया करके फास्फोरस पेंटाक्लोराइड और एच सी एल बनता है। तो ये जो एच सी एल बना है ये सफ़ेद यहाँ पर धूम्र उत्पन्न होता है। जब ये क्रिया होती है तो यहाँ पर सफ़ेद धुआं उत्पन्न होता है जो कि एच सी एल के कारण होता है। तो P H three plus four C L two is equal to P C L five plus three H C L. Copper sulphate के साथ जब पी एच थ्री क्रिया करता है तो यहाँ पर कॉपर फॉस्फाइड प्राप्त होता है। तो यहाँ देखिए reaction three C U S O four plus two P H three is equal to C U three P two plus three H two S O four. जब सिल्वर नाइट्रेट से क्रिया होती है पी एच थ्री की तो three A G N O three plus P H three plus A G three P plus three H N O three, तो सिल्वर फॉस्फाइड बनता है। मर्क्यूरी क्लोराइड से H G C L two से रिएक्शन होने पर three H G C L two plus two P H three is equal to H three P two plus six H C L. तो यहाँ पर मर्क्यूरस जो फॉस्फाइड है वो प्राप्त हुआ है, यहाँ अर्जेंटस फॉस्फाइड प्राप्त हुआ है और कॉपर फॉस्फाइड प्राप्त हुआ है। सभी के फॉस्फाइड यहाँ पर प्राप्त होते हैं। ये एक अच्छा अपचायक होता है, इसमें अपचायक गुण अधिक पाया जाता है, तो गोल्ड का या ऑरिक क्लोराइड को ये गोल्ड में अपचयित कर सकता है। तो जब यह ऑरिक क्लोराइड को गोल्ड में अपचयित करेगा तो two A U C L three plus P H three plus three H two O is equal to two A U plus H three P O three यानी फॉस्फोरस अम्ल प्राप्त हुआ प्लस सिक्स एच सी एल। तो यहाँ पर जो पी एच थ्री है वह एक अच्छा अपचायक होता है, इस कारण से ऑरिक क्लोराइड को ऑरम में परिवर्तित कर देता है। तो पी एच थ्री के कई सारे उपयोग भी है। पी एच थ्री एक बहुत अच्छा अपचायक होता है और कई जगह पर यह संकेत भी देता है क्योंकि इसमें धूम्र उत्पन्न होती है वायु के संपर्क में आने पर, तो होम संकेतक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। प्रायः समुद्र में जो जहाज है उसको चट्टान के खतरे से बचाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। एक पात्र लिया जाता है जिसमें कैल्शियम फॉस्फाइड एवं कैल्शियम कार्बाइड लेते हैं। ये दोनों अभिक्रिया मिश्रण को जब समुद्र में फेंका जाता है और वह जब चट्टान से टकराते हैं तो चट्टान से टकराने के बाद जब यह जल के संपर्क में आता है यह मिश्रण, तो वहाँ पर एक चमक उत्पन्न होती है और इसी चमक के कारण, इसी प्रकाश के कारण ये पता चल जाता है कि कहाँ पर चट्टान है। तो जहाज को खतरे से बचाने के लिए होम संकेतक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। यहाँ पी एच थ्री एवं एसिटिलीन के बनने के कारण इस प्रकार से चमक उत्पन्न होती है जो कि जहाज को खतरे से बचाती है। तो रिएक्शन किस प्रकार से होगा? सी ए थ्री पी टू यानी calcium phosphide plus six H two O is equal to three C A O H twice यानी calcium hydroxide plus two P H three. दूसरा कैल्शियम कार्बाइड जब जल के संपर्क में आएगा तो C A C two plus two H two O is equal to C two H two acetylene plus calcium hydroxide. तो यहाँ पर दोनों में हम देख रहे हैं पी एच थ्री और यहाँ पर एसिटिलीन प्राप्त हुआ, तो इसके मिश्रण के कारण ही यहाँ चमक उत्पन्न होती है। पी एच थ्री के जलने पर सफ़ेद धुआं उत्पन्न होता है, तो जब भी यह किसी आग के संपर्क में आते हैं तो यहाँ धुआं उत्पन्न होता है, तो इससे भी कई प्रकार से परेशानियों से बचा जा सकता है। तो देखिए reaction C A three P two plus six H two O is equal to calcium hydroxide plus P H three. तो चूंकि यह, यह पी एच थ्री जब आग के संपर्क में आता है तो यह धुआं उत्पन्न करता है ज्वलनशील होने के कारण। अब हम फास्फोरस के कुछ हैलाइडों के बारे में जानेंगे। तो फास्फोरस प्लस थ्री और प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट वाले जो हैलाइड हैं यानी पी एक्स थ्री और पी X five इस तरह के हैलाइड बना सकते हैं। तो X यहाँ पर फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन कुछ भी हो सकता है, हेलोजन हो सकता है। तो सबसे पहले हम PCl3 के बारे में जानेंगे। फास्फोरस ट्राइक्लोराइड बनाने के लिए शुष्क क्लोरीन को लाल सफ़ेद फास्फोरस, लाल या सफ़ेद फास्फोरस को रिटार्ट में लेकर धीरे-धीरे गर्म करते हुए प्रवाहित करते हैं। तो जब शुष्क क्लोरीन को लाल या सफ़ेद फास्फोरस में प्रवाहित किया जाता है तो वह फास्फोरस ट्राइक्लोराइड में परिवर्तित होती है। तो यहाँ P four plus six C L two is equal to four P C L three, तो फास्फोरस ट्राइक्लोराइड बना है। इसी प्रकार यदि फास्फोरस की क्रिया थायोनिल क्लोराइड से कराते हैं तो भी PCl3 प्राप्त होता है। तो P four plus S O C L two, यहाँ पर ये थायोनिल क्लोराइड है और बैलेंस करते हैं तो eight S O C L two लिया गया है, is equal to four P C L three plus four S O two plus two S two C L two यानी डाई सल्फर डाई क्लोराइड। तो यहाँ पर ये रिएक्शन जो है, यहाँ भी हम देख रहे हैं कि PCl3 प्राप्त होती है। PCl3 की जो संरचना है इसे हम देखेंगे तो यहाँ भी एक लोन पेयर प्रेजेंट है और तीन बॉन्ड पेयर प्रेजेंट होता है। तो फास्फोरस यहाँ केंद्रीय परमाणु की तरह कार्य करेगा। तो यहाँ पर भी एक लोन पेयर प्रेजेंट होने के कारण बंध कोण का मान 107 डिग्री होता है VSEPR theory के आधार पर। संकरण sp3 present है इसमें, तो संरचना भी पिरामिडल हो जाएगी। PCl3 रंगहीन होता है, तीक्ष्ण गंध वाला होता है और इसका जो क्वथनांक है बहुत ही कम होता है। कुछ इसके रासायनिक अभिक्रियाओं को हम जानेंगे। PCl3 जब जल अपघटित होता है तो यहाँ पर H3PO3 यानी फास्फोरस अम्ल बनता है और HCl बनता है। तो जब इसका बैलेंस इक्वेशन लिखेंगे तो PCl3 plus three H two O is equal to H three P O three plus three H C L. PCl3 विभिन्न कार्बनिक यौगिकों के साथ क्रिया कर सकते हैं जिसमें कि OH होता है, तो OH को ये Cl से रिप्लेस कर सकते हैं। तो PCl3 की क्रिया जब एसिटिक अम्ल से होती है तो एसिटिक अम्ल में जो OH है वह Cl के द्वारा रिप्लेस हो जाएगा। तो जो रिएक्शन है PCl3 plus three C H three C O O H is equal to phosphorus अम्ल H three P O three plus three C H three C O C L यानी एसिटिल क्लोराइड बना। तो एसिटिक अम्ल के OH को हटाकर Cl add हो गया तो एसिटिल क्लोराइड बनता है। इसी तरह से एथिल एल्कोहल की क्रिया होगी PCl3 से, यहाँ पर एथिल एल्कोहल की क्रिया भी PCl3 से होगी। PCl3 plus three C two H five O H is equal to C two H five C L, तो OH Cl से रिप्लेस हो रहा है, plus H three P O three phosphorus अम्ल बनता है। अब हम जानेंगे PCl5 phosphorus pentachloride बनाने की विधि।
फास्फोरस ट्राइक्लोराइड में क्लोरीन प्रवाहित करने पर कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति में फास्फोरस पेंटाक्लोराइड बनता है। तो PCl3 plus Cl2 is equal to in presence of reaction carbon tetrachloride, तो यहाँ बनता है PCl5। इसी प्रकार कुछ सफ़ेद फास्फोरस पर जब शुष्क क्लोरीन प्रवाहित की जाती है तो भी PCl5 बनता है। तो P4 plus ten Cl two is equal to four P C L five. सफ़ेद फास्फोरस की S O two C L two से क्रिया कराने पर भी PCl5 प्राप्त हो सकता है। तो P four plus S O two C L two is equal to four P C L five plus ten S O two. तो यहाँ भी पी सी एल, ये PCl5 प्राप्त करने की कई सारी विधियाँ हमने जानी। तो PCl5 जो है वो एक क्रिस्टली, अ, ठोस होता है और ये पीले रंग का होता है। ये ऊर्ध्वपातित हो सकते हैं, अर्थात यहाँ पर, अ, ऊर्ध्वपातित हो सकते हैं और इसमें जो जल अपघटन है वो आंशिक रूप से भी हो सकता है और पूर्ण जल अपघटन भी हो सकता है। तो इसके रासायनिक गुणों के लिए हम इसके कुछ रिएक्शंस को जानेंगे। जब इसका आंशिक रूप से जल अपघटन होता है तो ये दो पदों में रिएक्ट होते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे PCl5 plus H two O, तो POCl3 बना और HCl बना, और पुनः POCl3 की क्रिया three H two O, H two O से कराते हैं तो H3PO3 यानी फॉस्फोरिक अम्ल प्राप्त हुआ और HCl प्राप्त होता है। और जब पूर्ण जल अपघटन कराएंगे तो इसी तरह के रिएक्शन होंगे, लेकिन वो एक ही पद में रिएक्शन कंप्लीट होता है। तो PCl5 plus four H two O is equal to H three P O four plus five H C L. तो यहाँ पूर्ण जल अपघटन की क्रिया हुई जिसमें फॉस्फोरिक अम्ल प्राप्त होता है। PCl5 भी कार्बनिक यौगिकों से क्रिया कर सकते हैं जिसमें कि OH समूह होता है। यहाँ भी यह OH समूह को Cl से रिप्लेस करते हैं। तो जैसे एसिटिक अम्ल से जब PCl5 की क्रिया होती है तो वहाँ भी एसिटिक अम्ल में से OH हटाकर Cl add हो जाता है, यानी, अ, यहाँ भी एसिटिल क्लोराइड प्राप्त होगा, लेकिन जो इसके सह उत्पाद है वो थोड़े से डिफरेंट हो जाएंगे PCl3 से। तो अब हम रिएक्शन देखेंगे। CH3COOH plus PCl5 is equal to CH3COCl plus POCl3 plus HCl। अगला है C two H five O H plus P C L five is equal to C two H five C L plus P O C L three plus H C L. तो ये दोनों रिएक्शन में हमने देखा कि जो CH3COOH का OH है या C two H five का OH है वो किस प्रकार Cl से रिप्लेस हो रहे हैं और सह उत्पाद के रूप में फॉस्फोरिल क्लोराइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल प्राप्त होता है। जब PCl5 की क्रिया भारी जल से कराई जाती है तो किस प्रकार रिएक्शन होगा देखिए।
PCl5 plus D2O, D2O यहाँ पर हाइड्रोजन का एक समस्थानिक होता है ड्यूटेरियम, उसके आधार पर D2O लिखा गया है, is equal to phosphoryl chloride यानी POCl3 plus two D C L. जैसा हमने देखा था HCl बनता है या POCl3 बनता है, उसी आधार पर हम ले रहे हैं, H की जगह पर D लिया गया है इसलिए DCl, तो यहाँ पर ड्यूटेरियम क्लोराइड बनता है। PCl5 कुछ धातुओं से भी क्रिया कर सकते हैं, तो PCl5 जब धातुओं से क्रिया करते हैं तो PCl5 plus two C U is equal to PCl3 plus two C U C L यानी क्यूप्रस क्लोराइड बनता है। अगला है PCl5 जब चांदी से क्रिया करते हैं तो यहाँ पर PCl3 plus silver chloride बनता है। अगला PCl5 जब टिन से क्रिया करता है तो two PCl5 plus two S N is equal to two P C L three plus S N C L four यानी स्टैनिक क्लोराइड बनता है। तो ये तीनों में ही हम देख रहे हैं कि जो धातु है उसके क्लोराइड प्राप्त होते हैं PCl5 की क्रिया के द्वारा। अब हम जानेंगे PCl5 की संरचना। PCl5 में sp3d संकरण पाया जाता है। इसमें पांच बॉन्ड होते हैं जिसमें से तीन इक्वेटोरियल होते हैं और दो एक्सियल होते हैं। इसमें एक भी लोन पेयर नहीं पाया जाता है और इसमें जो तीन इक्वेटोरियल बॉन्ड होते हैं वे 120 डिग्री के होंगे और जो एक्सियल बॉन्ड होते हैं वो 90 डिग्री के होते हैं। तो इसकी जो ज्यामिति होती है वो त्रिकोणीय द्विपिरामिडी होती है। तो PCl5 में जब हम इक्वेटोरियल बॉन्ड के लिए देखते हैं तो यहाँ पर 120 अंश का कोण तो बना है और जो बंध लंबाई होती है वो इक्वेटोरियल के लिए 202 पिकोमीटर होती है। लेकिन यदि एक्सियल बॉन्ड के लिए देखा जाए तो यहाँ पर जो बॉन्ड लेंथ होती है, बंध लंबाई है, वो 212 पिकोमीटर होती है, थोड़ी बड़ी होती है। इक्वेटोरियल जो बॉन्ड से जुड़े हुए परमाणु हैं उनके जो बॉन्ड लेंथ है उसके कंपैरिजन में एक्सियल बॉन्ड से जुड़े हुए परमाणुओं के मध्य जो बॉन्ड लेंथ है वो थोड़ी अधिक होती है। तो PCl5 की जो संरचना है वो त्रिकोणीय द्विपिरामिडी होती है।